हेलो स्टूडेंट्स, आज हम पढ़ेंगे क्लास फर्स्ट का लेसन थ्री। बुक का नाम है Grammar Land. एक्चुअली अभी तक हम लोग पढ़ रहे थे गुलमोहर से। गुलमोहर का जो एंडिंग पार्ट होता था एक्सरसाइज वाला, उससे हम लोग ग्रामर पोर्शन कवर करते थे। अब हम लोग Grammar Land से पढ़ेंगे। Grammar Land एक और बुक आपके पास होगी जो स्पेशली ग्रामर के लिए रिकमेंडेड है। वो बुक हम लोग स्टार्ट कर रहे हैं। वन टू लेसन मैं इसलिए अभी नहीं कर रही हूँ क्योंकि ये हम गुलमोहर के एंडिंग पार्ट्स में वही सेम लेसन कवर कर चुके हैं। इसलिए जो Grammar Land का लेसन वन एंड टू है उससे आप लोग खुद से सॉल्व करने की कोशिश करिए। कोई डाउट है तो आप ग्रुप में उसे शेयर कर सकते हैं, मैं उसके आंसर्स आपको दे दूंगी, समझा भी सकती हूँ मैं बाद में उन्हें, बट वो कर चुके हैं। अब लेसन थ्री हम आज स्टार्ट करेंगे, जिसका कि टॉपिक है, जिसका कि नाम है, आपको पता चल रहा होगा, ये आपको दिखाई दे रहा है यहाँ पे क्या लिखा है, सिंगुलर एंड प्लूरल नाउन्स। तो स्टूडेंट्स, नाउन्स हम पहले भी पढ़ चुके हैं कि क्या होते हैं, किसी भी पर्सन का, किसी भी थिंग का, किसी भी प्लेस का, या कोई आइडिया आता है लाइक लव, हेट, ये भी हमारे नाउन होते हैं। किसी का नाम, किसी पर्सन का नाम, किसी जगह का नाम, किसी भी एनिमल का नाम भी हो सकता है। तो ये हमारे सभी किस में आते हैं, नाउन में आते हैं। अब नाउन के भी हमने टाइप्स भी पढ़े, कॉमन नाउन, प्रॉपर नाउन। अब हम क्या पढ़ेंगे, इनका सिंगुलर और प्लूरल होना। देखिए स्टूडेंट्स, सिंगुलर होना बहुत ही सिंपल है कि कोई भी व्यक्ति या वस्तु अकेला है, इकलौता है, वो हमारा सिंगुलर होता है। जब उनकी संख्या, जब उनकी काउंटिंग मोर देन वन हो जाती है, एक से अधिक हो जाती है, दो हो जाए, तीन हो जाए, वन, अगर वन है तो ये सिंगुलर है, वन से अधिक हो गई तो ये प्लूरल हो गया। अभी हिंदी में इसको सिंगुलर प्लूरल का बनाने का अलग तरीका है। इंग्लिश में हम कैसे सिंगुलर एंड प्लूरल को बनाते हैं, अगर हम सिंगुलर से प्लूरल करते हैं तो एक सिंपल सा तरीका है कि जो भी सिंगुलर है उसमें एस लगा दो और वो प्लूरल बन जाएगा। It's very easy, बहुत आसान है, एस लगा दो। अब वो हम यहाँ पे देख लेते हैं कैसे। ये देखिए, पुलिस मैन, सोल्जर, ये हमारे तो वन पर्सन की बात हो रही है। अब ये देखते हैं कि इनके एक्सरसाइज के हिसाब से इसको पहले समझ लेते हैं। एन एप्पल, ये सिंगुलर है, आपने देखा A P P L E. अब आगे देखिएगा, three apples, A P P L E S. अब यहाँ पे हमने क्या किया, एस लगा दिया क्योंकि एप्पल की स्पेलिंग में ये तो ऑलरेडी था ही, A P P L E S लगा दिया। बर्ड, अगर अकेली बर्ड है तो बर्ड, अगर ज़्यादा है तो एस लगा दिया। इसी तरीके से इसमें आगे कंटिन्यू होती है एक्सरसाइज, आप देख सकते हो। सिर्फ हमें क्या लगाना है, एस लगाना है, आपको दिया हुआ है add S to these words.
गोट्स ऑलरेडी मेंशन है, देखिए P E N C I L pencil, S लगा दिया, क्या बन गई? पेंसिल्स। तो पेंसिल थी जिसमें कि एक सिंगुलर है, अकेली पेंसिल है, ओनली वन है। अगर इसे प्लूरल किया तो हमने एस लगा दिया, it means कि वन से अधिक है। ऐसे ही हमारा आप देख सकते हैं चेयर है, कार है, कार को एस लगा दो कार्स बन गया, टीचर में एस लगा दिया टीचर्स बन गया, आंट में एस लगाया आंट्स बन गया। ओके, आगे देखिए हम लोग नेक्स्ट देखते हैं एक्सरसाइज बी। बी भी बहुत इजी है, देखिए शूज एंड सॉक्स। तो आपको पिक्चर दिख रही है यहाँ पे, इमेज ऑलरेडी गिवन है, सॉक्स हैं ये हमारे। तो हमने क्या किया, सॉक्स ऑलरेडी वर्ड्स दिए हुए हैं, हमें बस उठा के लाना है, लगाना है। ये पिक्चर किसकी दिख रही है, बुक्स की। तो बुक्स हमने ढूंढा कहाँ पे, ये बुक्स उठा के यहाँ पे books and bags, tables and chairs. अब देखिए काउंटिंग ज़्यादा है ना, चेयर्स कितनी है, वन टू थ्री, थ्री है, तो इसलिए हमने इन्हें ऐसे रखा है। Then boys हो गया, देन आईज एंड ईयर्स हो गया, ये हमारे फ्रूट्स हो गए। अब ये थे हमारे सिंगुलर से हमने प्लूरल बनाया और हमने एस लगा दिया। सो स्टूडेंट्स, आप ये तो एस लगाने से बनने वाले प्लूरल हैं, बट कुछ स्पेलिंग्स ऐसी होती हैं जहां पर हमें सिर्फ एस लगाने से नहीं चलता, हमें उनकी स्पेलिंग के हिसाब से देखना पड़ता है कि हम इसमें एस लगाएं या इसमें ई एस लगाएं। तो अब हम वो डिस्कस करेंगे कि हम ई एस कहाँ लगाएंगे, वो हम देख लेते हैं। उसके लिए स्टूडेंट्स कुछ स्पेसिफिक तरीका होता है जहाँ पे हमको ई एस लगाना है, अदरवाइज बाकी सब जगह अगर प्लूरल बनाना है तो एस लगा सकते हैं। पहले देख लेते हैं कहाँ कहाँ पे। We add E S to words ending with S, S S, S S means double S, X, S H, C H, O. अगर कोई भी स्पेलिंग इन पर खत्म होती है, कोई भी स्पेलिंग अगर एस पे खत्म होती है तो हम क्या करेंगे, ई एस लगा देंगे अगर हम उसको प्लूरल बना रहे हैं। अगर कोई स्पेलिंग एस एस पे खत्म होती है तब भी हम उसमें ई एस लगा देंगे अगर हम उन्हें प्लूरल बना रहे हैं। अगर कोई स्पेलिंग एक्स पे खत्म होती है लाइक बॉक्स, तो अगर बॉक्स को प्लूरल करना है तो ई एस लगाना पड़ेगा। एस एच पे खत्म होती है brush, B R U S H, B R U S H में अगर हम ई एस लगा देंगे तो ये ब्रशेज हो जाएगा, क्योंकि एस एच है इसलिए प्लूरल में ई एस लगाना पड़ेगा। ऐसे ही हमारा सी एच है, ऐसे ही हमारा ओ है।
ओके, अब हम इनको एक्सरसाइज में कैसे देखेंगे वो भी हम देख लेते हैं। देखिए आपकी बुक में आप देखोगे तो एग्जाम्पल्स ऑलरेडी गिवन है कि कैसे बी यू एस है, एस पे एंड होता है तो प्लूरल हमने ई एस लगा दिया, क्लास को क्लासेस बना दिया, लास्ट में ई एस ऐड किया है स्पेलिंग में, ग्लास को ग्लासेस, ड्रेसेस को ड्रेस को ड्रेसेस, ब्रश को ब्रशेस, ब्रश का आप देखा एस एच पे खत्म हो रही है तो ई एस लगा दिया, मैच का मैचेस, फॉक्स का फॉक्सेस, डिश का डिशेस, वॉच का वॉचेस, ब्रांच का ब्रांचेस। ये हमने समझ लिया कि ये कैसे होते हैं। अगर आपको ये समझ आ गया तो आगे की एक्सरसाइज बहुत इजी हो जाएंगी। अब हम देखते हैं एक्सरसाइज सी। इसमें देखिए पोटैटो है तो आपको पता है कि पोटैटो की स्पेलिंग कहाँ पे एंड होती है, पोटैटो की स्पेलिंग ओ पे एंड होती है। इसका मतलब है कि अगर हमें इसको प्लूरल बनाना है तो हमें क्या लगाना पड़ेगा, ई एस लगाना पड़ेगा। क्यों? क्योंकि अभी तो हमने डिस्कस किया है। अगर हम देखें सेकंड वाला तो इसको एस एस पे ख़त्म होती है ड्रेस, तो हमें यहाँ पे ई एस लगाना पड़ेगा। ऑलरेडी गिवन भी है कि हमें इसमें ई एस लगाना है। तो ब्रश को अगर प्लूरल बनाना है ई एस लगा दिया। बंच, बंच होता है गुच्छा चाबी का, जो गुच्छा है उसके लिए हम क्या बना रहे हैं, ई एस लगा देंगे। वॉच को वॉचेस कर देंगे। प्रिंसेस है, प्रिंसेस स्टूडेंट्स, प्रिंस, प्रिंस होता है जो राजकुमार होता है, प्रिंसेस होती है राजकुमारी। अब राजकुमारी अगर एक से अधिक है तो क्या हो जाएंगे, प्रिंसेसेस, और वहाँ पे प्रिंसेसेस के लिए हम यहाँ पे ई एस लगा देंगे। अब हम फटाफट ये चेक करते हैं कि हमें कितना आया, एस और ई एस हमें सच में समझ में आ गया है क्या, वो हम यहाँ पे प्रैक्टिस कर लेते हैं। देखिए काउंट करिए, हैट्स कितनी है, one two three four, it means यहाँ पे एस लगेगा, पर एस लगेगा या ई एस लगेगा, let's see. Okay, spelling तो हैट की कहाँ खत्म होती है, टी पे, और टी के साथ तो ई एस का रूल आता नहीं है, it means यहाँ पर एस लगेगा। सेकंड देखते हैं B O Y, Y, Y means Y पे खत्म हो रही है स्पेलिंग, ओके it means यहाँ पे एस आएगा। थर्ड देखते हैं T O R C H, अब ये टॉर्च, ये तो हमारी सी एच, सी एच पे खत्म हो रही है ना। अगर सी एच पे खत्म हो रही है तो हमने क्या पढ़ा था, अगर सी एच पे एंड होगी तो हम क्या करेंगे, ई एस ऐड कर देंगे, ई एस ऐड करेंगे उस सिचुएशन में हम। ओके, तो यहाँ पे तो ई एस आ जाएगा। फोर्थ को देखते हैं, ये क्या है, D I S H dish, okay S H पे खत्म हो रही है ना, एस एच पे खत्म होगी तो ई एस लगाना पड़ेगा, प्लूरल बनाना है ना। फाइव को देखते हैं, पेंसिल, पेंसिल एल पे खत्म हो रहा है, अगर एल पे स्पेलिंग एंड होती है कोई वर्ड तो एल के लिए तो एस लगा सकते हैं, वहाँ तो ई एस का रूल नहीं है। ओके, अब सिक्स को चेक करते हैं, mango, M A N G O, O, O पे एंड हो रहा है ना, ओके, तो यहाँ क्या लगेगा, ई एस।
सो स्टूडेंट्स, ये आपको समझ आ गया होगा। नेक्स्ट हम देखते हैं एक्सरसाइज ई। ई को क्या लिखा हुआ है यहाँ पे? शर्ट हमारी दिख रही है कि शर्ट तो ज़्यादा है तो शर्ट्स हो गया, एस लग गया। Box, box 1 2 3 4 boxes हो जाएगा एग्जैक्टली। अब हम देखते हैं 1 2 3 4 शूज़ है ना ये, तो शूज़ को हमने ई एस, तो शू में तो ऑलरेडी ई लगा ही होता है बाद में, तो एस हमने ऐड कर देना है। फोर्थ को देखते हैं, बुक है 1 2 3 4, 4 है, इट मीन्स क्या होंगी? बुक, और बुक के साथ एंड किस पे होती है स्पेलिंग? के पे, तो ऐसे ही लगेगा। ऐसे हम ट्री को देखते हैं तो ट्रीज हो जाएगा, आंट को देखते हैं आंट्स हो जाएगा। ओके, नाउ आप देखिए F exercise, mother buys 5, अब 1 2 3 4 5 मीन्स 1 से तो ज़्यादा है ना 5, और आप काउंट भी कर सकते हो, तो ये एप्पल तो होगा नहीं, ये होगा एप्पल्स। एप्पल्स होगा तो क्या करें, एस लगाएँ कि ई एस लगाएँ? स्पेलिंग क्या है? स्पेलिंग है A P P L E, E पे एंड होता है, सो इट्स ओके, इस पे एस लगा सकते हैं। नेक्स्ट देखते हैं, she also buys a brush, single ही है तो ब्रश ही लगेगा। थर्ड है father buys 6 tomatoes, 1 2 3 4 5 6, 6 है तो ये तो प्लूरल हो गए, और प्लूरल हो गए तो अब हमें चेक करना पड़ेगा कि एस लगाऊँ कि ई एस लगाऊँ। ओके, देखते हैं स्पेलिंग क्या है। T O M A T O, tomato. Tomato की स्पेलिंग में ओ एंड में आता है ना। ओके, अगर ओ एंड में आता है इसका मतलब है कि ई एस लगाना पड़ेगा। नेक्स्ट देखते हैं, he also buys a book, single book है, it means कि यहाँ पे तो एस लगना ही नहीं है, अकेली है वो तो वन है। Then Mohan boy buys three, three क्या है? पेंसिल, पेंसिल एल, एल पे तो ई एस लगता नहीं है, ऐसे ही लगेगा पेंसिल्स। ये हमने देख लिया है स्टूडेंट्स। अब एक्सरसाइज आपके सामने है जी एंड जी को भी एक बार देख लेते हैं। There are, आप पिक्चर देखिए, पिक्चर से हमें काउंट करना है। There are 2 books on the table, okay, 2 books तो उन्होंने दे रखी हैं। There are pretty on the tree, tree के ऊपर क्या लगा हुआ है? ट्री के ऊपर तो फ्लावर्स हैं, फ्लावर्स गिवन है इसमें, हमने वहाँ पे फ्लावर्स लगा दिया। There are 4 in the room, क्या है 4, क्या है रूम के अंदर? ऑप्शन देख लेते हैं। चेयर्स, यस चेयर्स तो हैं 4। Okay, a little girl plays with two, two क्या? 2 डॉल्स, यस। फिफ्थ में इसमें देखिए, the kitten sits on top of a, kitten कहाँ बैठा है? बॉक्स के ऊपर।
नाउ हमें क्या करना है, एक्सरसाइज एच को देख लेते हैं स्टूडेंट्स। एच में क्या है, ये पूरा का पूरा एक स्टोरी है। हमें करना क्या है, कहाँ पे कौन सा ऐड होगा, बस हमें वो फोकस करना है। मतलब कि देखिए, अगर कोई चीज़ अकेली होती है तो हमेशा उसके साथ में ए या एन लगता है। अ बॉक्स या एन एप्पल, अगर वो अकेला है तो आ लगेगा, अगर एक से ज़्यादा है तो क्या लगेगा, टू थ्री फोर फाइव। अगर टू थ्री फोर फाइव लगेगा तो वो बना, तो वो हमारा क्या हो जाएगा, प्लूरल हो जाएगा। और प्लूरल हो जाएगा तो क्या करेंगे, स्पेलिंग में एस या ई एस ऐड करेंगे। So this is for the homework. Okay, exercise H and इसके बाद जो ये डाई एक्सरसाइज है, मैं आपको एक्चुअली ये पीडीएफ शेयर करूंगी आपके साथ में, तो आप देख लीजिएगा, बट खुद से ज़रूर ट्राई करिएगा करने के लिए। आपको जो डी आई वाई एक्सरसाइज है ये वाले में क्या करना है, हमें इसको काउंट करना है चीज़ों को। लाइक पहले देखिए वॉच है तो कितनी वॉच है पूरी टेबल में, one two three four five six, six हैं, तो सिक्स वॉच तो नहीं होंगी ना, सिक्स क्या हो जाएंगी, वॉचेस। और वॉचेस में क्या लगाएं, एस लगाएं या ई एस लगाएं? वॉचेस में हम क्या लगाएंगे, ई एस। क्यों? क्योंकि एंडिंग किससे होती है, सी एच से। सी एच, सी एच अगर एंड होता है तो क्या लगाते हैं हम, ई एस। ऐसे ही हम सेकंड देख लेते हैं क्या है। सेकंड हम किसको लेते हैं, शूज़ को ले लेते हैं। One two three four five six, okay six है तो क्या होंगे, शू होंगे कि शूज़ होंगे? शूज़ होंगे। शू की स्पेलिंग क्या होती है, S H O E. Okay, अगर ई पे स्पेलिंग एंड होती है तो इसका मतलब है कि हम सिंगल एस लगा सकते हैं। ऐसे ही हमें ये दोनों एक्सरसाइज करनी है। सो आप ये समझ चुके हैं, कोई डाउट है तो आप ज़रूर ग्रुप में मुझसे पूछ सकते हैं, और ये मैं पीडीएफ आपको ग्रुप में शेयर करने करूँगी इसके बाद में। Have a great day, bye bye.